Hello students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन और उनसे रिलेटेड थ्योरम्स। ठीक है, जो हम ये डेफिनेशंस पढ़ेंगे ये अभी तक हमने ये वाले टॉपिक्स पढ़े नहीं है पहले, ठीक है, फर्स्ट टाइम ही पढ़ रहे हैं, बट जो इनमें टर्म्स यूज आएंगी उन्हें हम पहले पढ़ चुके हैं। तो प्लीज़ अगर कोई डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहा है तो आप पहले वाली वीडियोस देख लीजिए, तभी आपको ये डेफिनेशंस अच्छे से समझ आ पाएंगी। क्यों, हम इसमें बताएंगे कि नॉर्म linear space है। अब आप सोचोगे नॉर्म linear space क्या होता है, पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो प्लीज़ पहले वाली वीडियोज़ में हम ये सब कर चुके हैं, कैसे नॉर्म linear space प्रूफ करते हैं किसी भी स्पेस को, क्या डेफिनेशन होती है। तो प्लीज़ आप पहले वाली वीडियोस पहले देख लीजिए, ठीक है। सो देखिए isometric isomorphism क्या होता है ये देखो, लेट एन और एन डैश कोई दो नॉर्म linear space माने हमने, ठीक है, norm linear space and T हमने कोई Linear Transformation डिफाइन किया है, कहाँ, एन से एन डैश में, ठीक है। So N is domain and N dash is codomain, ठीक है। Then T is said to be isometric isomorphism. T linear transformation है, ठीक है, वो isometric isomorphism कहलाएगा। कब कहलाएगा, जब यदि टी को हम वन वन प्रूफ कर दें और ये नॉर्म को टी प्रिजर्व करता हो, कौन सी, कि norm of T x equal to norm of x. So अगर हमें किसी Linear Transformation टी को isometric isomorphism प्रूफ करना होगा तो हम क्या करेंगे, हम पहले टी को वन वन प्रूफ करेंगे और फिर हम प्रूफ करेंगे कि norm of T x equal to norm of x है, तब ये हमारा प्रूफ हो जाएगा कि जो टी है Linear Transformation वो isometric isomorphism भी है, ठीक है। एक नोट है, ये आप याद रखिए। Let T be a isometric isomorphism of N into N dash. T N से एन डैश में डिफाइन है और isometric isomorphism है, ठीक है, एन से एन डैश में इसी तरह डिफाइन है और यहाँ isometric isomorphism है वो, ठीक है। देखिए जहाँ एन और एन डैश कोई दो नॉर्म linear space ही है, लेट एक्स वन और एक्स टू हमने कोई दो पॉइंट्स माने हैं एन में, ठीक है। Then norm of T x one minus norm of T x, sorry, norm of T x one minus T x two equal to हम लिख सकते हैं norm of T x one minus x two. क्यों लिख सकते हैं, अब देखिए हम पहले Linear Transformation पढ़ चुके हैं, तो ना Linear Transformation पढ़ा तो वहाँ प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि T x one minus x two equal to होता है T x one minus T x two, यानी कि दोनों पे टी अलग अलग डिफाइन कर दो वो इक्वल ही होता है, ठीक है। तो यही लिखा है T x one minus T x two equal to T x one minus x two, ठीक है।
अब देखो हमने यहाँ क्या बताया है कि जो टी है isometric isomorphism है, और isometric isomorphism होता है तो ये नॉर्म प्रिजर्व करता है। इसका मतलब norm of T x equal to norm of x, तो norm of T x one minus x two क्या लिख सकते हैं हम, norm of x one minus x two, ठीक है, क्लियर। सो ये रिजल्ट है इंपॉर्टेंट, याद रखिए, यूज आता है कई बार और कई बार डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाते हैं नेट के एग्जाम में। याद रखिए norm of T x one minus T x two equal to होता है norm of x one minus x two. Simple है, जब norm of T x equal to norm of x है तो x one minus x two आ गया तो क्या हो गया, ये भी इसी की तरह हम लिख सकते हैं। Clear, norm of T x one minus T x two equal to norm of x one minus x two, ठीक है। Now second one in definition is, second definition है conjugate of an Operator, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन देखिए, let N be a norm linear space, N कोई norm linear space है, ठीक है। देखिए आप सोच रहे होगे क्यों बार बार लिख रहे हैं कि norm linear space है, टी कोई linear transformation है जो हमने एन से एन डैश में अभी डिफाइन किया था isometric isomorphism की डेफिनेशन में, यहाँ भी हम बता रहे हैं कि टी कोई Continuous Linear Transformation है जो एन से एन में ही डिफाइन है। पता है ऐसा नहीं है कि हम फालतू में लिख रहे हैं ये सब। अगर एग्जाम में डेफिनेशन आती है ना तो आपको कंप्लीट लिखना चाहिए ये, अगर आप नहीं लिखते हैं तो आपको कंप्लीट मार्क्स नहीं मिलेंगे। Please जो ये लैंग्वेज होती है इसके नंबर होते हैं, ठीक है, डेफिनेशंस में थ्योरम्स में लैंग्वेज लिखिया करिए, इसके मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। इजी लैंग्वेज है तो आप लिखा करो। सो एन कोई norm linear space है, टी कोई Operator माना है हमने एन पे, इसका मतलब क्या है, टी Operator एन पे, इसका मतलब है टी कोई Continuous Linear Transformation है, डिफाइन कहाँ है, एन से एन में, ठीक है। वहाँ हमारा एन डैश था isometric isomorphism की डेफिनेशन में, यह हमारा टी कहाँ डिफाइन है, एन से एन में, ठीक है। सो अब हमने एक Linear Transformation डिफाइन करा है टी स्टार एन स्टार से एन स्टार में। क्यों टी डिफाइन करा हमने एन से एन में, तो एन स्टार डिफाइन करा है हमने, सॉरी टी स्टार डिफाइन करा है फिर एन स्टार से एन स्टार में, ठीक है। और एन स्टार है क्या, the set of all linear transformations from N into R. ये हम पहले पढ़ चुके हैं एन स्टार क्या होता है, ठीक है, मैंने बट फिर भी लिख दिया है। अगर आपको इसको डीपली पढ़ना है प्लीज़ पहले वाली वीडियोस देखिए आप, तब आपको वहाँ डीपली मिलेगा एन स्टार क्या होता है, ठीक है। सो यहाँ अभी याद रख लीजिए set of all linear transformation from N into R या फिर सी। आर क्या है, सेट ऑफ रियल नंबर्स, और सी क्या है, सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। ये सेट ऑफ रियल नंबर्स और सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स को लिखने का स्टैंडर्ड फॉर्म है, ठीक है। सिंपल are और सी नहीं लिखे हमने, इस तरह से लिखे, स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, ठीक है।
सो एन स्टार में क्या आएंगे, Linear Transformation आएंगे, जो Linear Transformation एन से या तो आर में या फिर एन से सी में डिफाइन है, ठीक है। तो हमने टी स्टार कोई Linear Transformation डिफाइन किया है एन स्टार से एन स्टार में ही, ठीक है। That is T star define किया है एन स्टार से एन स्टार में, किस तरह से कि T star F X equal to होगा एफ टी एक्स, ठीक है। समझ आया क्या है, जहां ये एफ कहाँ बिलोंग करता है, एन स्टार में, ठीक है। T star F X equal to F T X, जहां एफ बिलोंग करता है एन स्टार में, तब जो ये टी स्टार हमने डिफाइन किया है एन स्टार से एन स्टार में, ये कहलाता है Conjugate of टी, ठीक है। T is known as the conjugate of T. Conjugate का हो चाहे एडजॉइंट का, सेम चीज है, ओके। सो अब देखिए एक Theorem है, इंपॉर्टेंट Theorem है, इजी Theorem है। देखो, let T be a continuous linear transformation of a normed linear space N into itself. T कोई Continuous Linear Transformation है, कहाँ डिफाइन है, एन से एन में, ठीक है। Then the conjugate T star, जो भी हमने पढ़ा टी स्टार Conjugate होता है, then the conjugate T star of T is a Linear Transformation. अब देखो टी Linear Transformation है तो हम यहाँ ये प्रूफ करके दिखा रहे हैं कि टी स्टार Linear Transformation ही होता है। Linear Transformation के हमें पता है प्रॉपर्टी कैसे प्रूफ करते हैं। देखिए हमने यहाँ डायरेक्ट लिखा है कि हमने एक Linear Transformation डिफाइन करा है टी स्टार एन स्टार से एन स्टार में, या हम डिफाइन करके चल रहे हैं, मान के चल रहे हैं कि Linear Transformation है, बट इसका प्रूफ भी तो होना चाहिए ना कि वाकई टी स्टार Linear Transformation होता है। तो देखिए इसी का प्रूफ है, इसी के ऊपर ही Theorem है। इसके लिए हमने माना एफ और जी कोई दो एन स्टार में Linear Transformation है, ठीक है। एन स्टार में Linear Transformation ही है ना, जो एन से आर में या फिर एन से सी में डिफाइन है, अभी हमने ऊपर बताया आपको। सो एंड ए और बी कोई दो स्केलर्स माने हैं, ठीक है। Then हमने निकाल, हमने निकाला T star A F plus B G X equal to हम क्या लिख सकते हैं टी स्टार की डेफिनेशन से। देखो टी स्टार की क्या डेफिनेशन थी, एफ बाहर आ जाता है और टी एक्स, टी स्टार की जगह क्या हो जाता है टी एक्स। समझने के लिए ऐसे समझ सकते हो आप, एफ बाहर आ जाएगा और टी स्टार की जगह हो जाएगा टी एक्स। सो देखो वहां क्या था, एफ बाहर आ गया, यहाँ कंप्लीट क्या है A F plus B जी, तो ये कंप्लीट बाहर आ गया और टी स्टार की जगह क्या आ गया टी एक्स, ठीक है, समझ आया। अब देखो अब हम A F T X plus B G T X क्यों मल्टीप्लाई में दोनों में अलग अलग मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। So A F T X plus B G T X, अब A F into T x से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो हमने ए को बाहर रख लिया, एफ टी एक्स को एक साथ लिख लिया, ए मल्टीप्लाई हो रहा है ना एफ से, ए कोई स्केलर ही तो है, सो ए को बाहर रख लिया ब्रैकेट में एफ टी एक्स प्लस ऐसे ही बी कोई स्केलर है, सो बी को बाहर लिख लिया G T X, ठीक है। अब देखो आ, ये टी कोई हमें दिया हुआ है, Continuous Linear Transformation है। एफ क्या है यहाँ, एन स्टार में बिलोंग करते हैं, यानी कि ये भी क्या है, एक Linear Transformation है जो एन से आर में या फिर एन से सी में डिफाइंड है। और ए क्या है, कोई स्केलर है। पता होना चाहिए आपको टर्म्स यहाँ पर कि क्या क्या है, कौन किसमें बिलोंग करता है, ठीक है। सो ए कोई स्केलर है, मल्टीप्लाई तो हो रहा है, तो ए बाहर आ गया, ऐसे ही बी बाहर आ गया, ठीक है। अब देखो टी स्टार एफ, वही अभी हमने जो Conjugate की डेफिनेशन पढ़ी थी, टी स्टार एफ एक्स कैसे डिफाइन किया था हमने, एफ टी एक्स, ठीक है। सो एफ टी एक्स को हमने क्या लिख दिया, टी स्टार एफ एक्स, इसको भी ऐसे ही बी बाहर चली रहा है, टी स्टार जी और एक्स, ठीक है। अब एक्स दोनों में से कॉमन ले लिया, so A T star F plus B T star G और एक्स दोनों में से कॉमन आ गया, ये एक साथ लग गया, ठीक है। अब यहाँ क्या चल रहा है, T star A F plus B G X. अब देखो यहाँ से दोनों तरफ से एक्स हटा दिया तो क्या आ गया, T star A F plus B G equal to A T star F plus B star T G, ठीक है। देखो एक बात आप हमेशा याद रखिए, जो ये फंक्शन होते हैं ये किसी ना किसी एलिमेंट पे ही डिफाइन होते हैं, यानी कोई ना कोई वैल्यू पे ही। अगर आप सोच रहे हो यहाँ से ये कैंसिल हो गया तो ये कैंसिल नहीं होता है। अगर आप ऐसे सोच रहे हो कि ऐसे हम लिखते हैं two x equal to four x, ये फोर वाई लिख लीजिए, ठीक है, two x equal to four y, तो हम यहाँ कैंसिल कर देते हैं कि इसको टू टू ज़ा फोर, तो इसको क्या लिख देते हैं, x equal to two y, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये एक्स कैंसिल नहीं हो रहा है। देखो ये जो है कंप्लीट, ये क्या एक फंक्शन ही तो है, ये क्या है Linear Transformation, T, T star भी क्या है Linear Transformation. तो Linear Transformation एक तरह का एक फंक्शन है, एक मैपिंग है, ठीक है। तो मैपिंग का अकेले रहने का तो देखो कोई हमने तुमने एफ कोई मैपिंग फंक्शन डिफाइन करा है, कहाँ पर, एक्स से वाई में करा है कोई, ठीक है, किस तरह से एफ एक्स इक्वल टू आ रहा है एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो देखो अगर एफ एक्स का ही तो एग्जिस्टेंस है कि एफ एक्स की वैल्यू होगी एक्स स्क्वायर, खाली एफ का कोई एग्जिस्टेंस है क्या है ये एफ, कुछ भी नहीं है, सिंपल एफ है। एफ का एग्जिस्टेंस कब होगा, जब ये इसके साथ एक्स होगा, ठीक है। तो सिंपल एफ लिखा है, इसका मतलब क्या है कि एफ एक्स ही लिखा है ये, क्योंकि सिंपल एफ का कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं होता, फंक्शन कहीं ना कहीं डिफाइन तो होना चाहिए। तो इसीलिए ऐसा ना सोचे हमने इसको यहाँ से कैंसिल कर दिया इस तरह से, इस तरह से कैंसिल नहीं होता है ये। इसका सिंपल लिखने का मतलब है ये कि दोनों तरफ एक्स है तो हमने इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि T star A F plus B G equal to A T star F plus B T star G, ठीक है। ये प्लीज़ आप याद रखना कि इस तरह से हम इसको कैंसिल नहीं करते हैं कि जैसे यहाँ डिवाइड करते हैं हम ये टू टू ज़ा फोर, इस तरह से डिवाइड नहीं होता है ये, ठीक है। कोई ना कोई फंक्शन है तो किसी ना किसी वैल्यू पर डिफाइन होता है। सो यही हमें, हाँ, तो यहाँ से अब हमारा क्या प्रूफ हो जाता है, टी स्टार लीनियर है। कैसे प्रूफ हो गया? अगर कोई बच्चा डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहा है तो उसे कंफर्म समझ नहीं आया होगा, क्योंकि लीनियर की प्रॉपर्टी हम पहले पढ़ चुके हैं कि किसी भी फंक्शन को, किसी भी ट्रांसफॉर्मेशन को हम Linear Transformation कैसे प्रूफ करते हैं, बताइए कैसे प्रूफ करते हैं। देखिए हम ऐसे करते हैं, T alpha X plus beta Y को लेकर चलते हैं और इसको इक्वल ले आते हैं। अल्फा और बीटा जहाँ कोई दो स्केलर होते हैं, alpha T X plus scalar बाहर बीटा टी वाई, ठीक है। तो यहाँ भी तो हमने यही करा है, T star A F plus B G, A और बी कहाँ है यहाँ जो स्केलर, जो यहाँ पर अल्फा और बीटा है। सो यहाँ क्या था, अल्फा बाहर टी एक्स प्लस बीटा बाहर टी वाई, तो यहाँ भी तो यही करा है, ए बाहर T star F plus B बाहर टी स्टार जी, ठीक है। तो इसी से हमने बताया कि टी स्टार इज लीनियर। ये आप याद रखिए, पहले वाली वीडियोस आप देख लीजिए प्लीज, उसमें हमने कंप्लीट करा है, इससे रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस भी किए हैं, आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। सो देखिए, सो अब देखिए एक और definition, natural embedding. Natural embedding of N in N double star. अब एन डबल स्टार क्या होता है ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं, तो प्लीज़ आप पहले वाली वीडियोस देख लीजिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ आएगा। मैं वैसे आपको हल्का फुल्का बता सकती हूँ। देखिए एन स्टार क्या बताया था हमने, देखिए मैंने आपको जब फंक्शनल स्टार्ट किया था बताया था फंक्शनल क्या होता है, a continuous linear transformation. Linear transformation जो कंटिन्यूअस भी हो और डिफाइन कहाँ हो, एन से आर में या फिर सी में, ठीक है, वो कहलाता है फंक्शनल ऑन एन। क्लियर, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, रिपीट बता रही हूँ, अगर कोई डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहा है तो उसे हल्का फुल्का समझ आ जाए, ठीक है, ठीक है। और बी एन आर और बी एन सी क्या बताए थे मैंने आपको, अब देखो इससे पहले आपको पता होना चाहिए बी एन एन डैश क्या होता है। ये देखिए पहले देखो बी एन एन डैश लिखा है, इसका मतलब क्या है, ये एक सेट होता है, इसमें कैसे एलिमेंट्स आते हैं, इसमें वो, वो Linear Transformation आते हैं जो कंटिन्यूअस हो, ठीक है, और डिफाइन कहाँ हो, एन से एन डैश में। देखो यही लिखा है set of all continuous. Continuous है तो बाउंडेड होता है, ये आपको पता है, हम पहले प्रूफ कर चुके हैं इससे रिलेटेड Theorem कि अगर कोई Linear Transformation कंटिन्यूस है तो वो बाउंडेड होगा, और अगर वो बाउंडेड है तो कंटिन्यूस होगा, यानी कि इफ एंड ओनली इफ का केस होता है इन दोनों के बीच, ठीक है। सो बी एन एन डैश क्या है, set of all continuous linear transformation from N into N dash. वो सारे Linear Transformation आएंगे जो कंटिन्यूस होंगे और एन से एन डैश में डिफाइन होंगे इसमें, ठीक है। सो बी एन आर क्या हो जाएगा, इसमें वो सारे Continuous Linear Transformation आएंगे जो एन से आर में डिफाइन होंगे, क्योंकि यहाँ एन डैश की जगह क्या है, आर, ठीक है। और सी के लिए क्या होगा, यही चीज़ कि जो Linear Transformation कंटिन्यूस हो और एन से सी में डिफाइन हो, तो वो जितने Linear Transformation उनका सेट बी एन सी होता है, ठीक है। तो यही चीज़ लिखिए, देखो B N R and B N C denote the set of all functional. अब देखो Continuous Linear Transformation की जगह हमने यहाँ लिख दिया फंक्शनल टर्म। क्यों, हमने बताया फंक्शनल क्या होता है, Continuous Linear Transformation जो एन से आर में या फिर एन से सी में डिफाइन हो उसे फंक्शनल कहते हैं। तो ये एन से आर में और एन से सी में डिफाइन है, जो इसमें Continuous Linear Transformation आएंगे वो एन से सी में और एन से आर में डिफाइन होंगे, इसलिए हमने यहाँ कह दिया एक टर्म फंक्शनल, ठीक है। So functional on N and these will be norm linear space, ये Normed linear space होंगे। और अब ये सब चीज़ मैं आपको पहले पढ़ा चुकी हूँ, प्लीज़ मैं उस वाले पूरे लेक्चर को रिपीट नहीं कर सकती, काफ़ी लेंदी लेक्चर हो जाएगा फिर ये वाला, तो आप प्लीज़ पहले वाला लेक्चर देख लीजिए तभी आपको अच्छे से समझ आएगा। बट मैंने अभी आपको हल्का फुल्का बता दिया है, ठीक है। और एन स्टार और देख लीजिए, एन स्टार में ऐसे लीनियर Continuous Transformation आते हैं जो एन से आर में डिफाइन होते हैं या फिर सी में, ठीक है। ये हो गया एन स्टार। और एन डबल स्टार क्या होता है, एन स्टार को हम क्या कहते हैं, कॉन्जुगेट स्पेस ऑफ एन, ठीक है। और एन डबल स्टार को क्या कहेंगे, देखिए एन डबल स्टार को कहते हैं second conjugate space of N. ये क्या होता है, it is the set of all functional on N star. First conjugate space में क्या था, set of all functional on N, और यहाँ क्या है सेकंड कॉन्जुगेट, सो यहाँ क्या आ जाएगा ऑन एन स्टार, ठीक है। And it is denoted by N double star, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं बी एन स्टार आर और बी एन स्टार सी। क्यों बी एन स्टार आर में क्या आते हैं, वही Continuous Linear Transformation, यानी कि फंक्शनल जो एन स्टार से आर में डिफाइन होंगे, ठीक है। और एन डबल स्टार में भी तो यही आएंगे क्योंकि हमने अभी डेफिनेशन बताई है। एन डबल स्टार क्या है, set of all functional on N star, ठीक है। और ऐसे ही B N C, B N star C के लिए, ठीक है। ये सब चीज़ मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब देखिए आप ये नॉर्म सोच रहे होंगे कि फंक्शनल की नॉर्म कैसे डिफाइन करते हैं, तो प्लीज़ आप पहले वाला लेक्चर देख लीजिए, उसमें मैंने सब कुछ समझाया अच्छे से, काफ़ी लंबा लेक्चर था ये, ठीक है, अच्छा लेक्चर था, काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम्स थी इसमें, जो मैंने अभी आपको बताया था कंटिन्यूस और बाउंडेड वाला। देखिए वो यहाँ पर ये वहाँ पर ये भी मैंने बताया था आपको कि कंटिन्यूस होता है तो if and only if, I double F मतलब if and only if it is bounded, ठीक है। सब मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ, सो प्लीज़ पहले वाला लेक्चर आप देख लीजिए। अब देखते हैं हमारा ये वाला लेक्चर ही। सो एन डबल स्टार आपको पता चल गया क्या होता है। तो देखिए natural embedding of N in N double star. अब मैपिंग, हमने कोई मैपिंग डिफाइन करी है एफ एक्स कहाँ, एन से एन डबल स्टार में, ठीक है। वो नेचुरल एम्बेडिंग कहलाएगी मैपिंग।
एन से एन डबल स्टार में, कब? यदि there exist an isometric isomorphism. अभी हमने पढ़ा आइसोमेट्रिक और isomorphism क्या होता है, ठीक है, तो बस यही लिखा है यहाँ पर कि कोई एक ऐसी हमें isometric isomorphism एग्जिस्ट करे जो कि एन से एन डबल स्टार में डिफाइन हो। Isometric isomorphism एग्जिस्ट करे, इसका मतलब क्या है कि कोई ऐसा Linear Transformation टी हमें मिले जो कि वन वन हो और नॉर्म को प्रिजर्व करता हो। नॉर्म हमने क्या प्रिजर्व कराई थी वहाँ कि norm of T x equal to norm of x, अभी हमने पढ़ा, ठीक है। सो समझ आया आपको क्या होता है नेचुरल एम्बेडिंग, समझ आ गया आपको एन डबल स्टार क्या होता है। So thank you, thank you so much. अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, कोई भी आपकी क्वेरी हो तो प्लीज़ पूछिए कमेंट बॉक्स में। एंड, uh, लाइक, अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए, ठीक है। सो मेरा सजेशन आप प्लीज़ एक मानिए, आप पहले वाली वीडियोस पहले देख लीजिए तो आपको अच्छे से क्लियर होता जाएगा। अगर आप, हो सकता है आप किस, किसी ने अभी तक ये वाली वीडियोस नहीं देखी हो और आगे की वीडियोस देखेगा वो तो उसे ये समझ नहीं आएगा। क्यों? क्लास में होता है ना ऐसा, अगर हम दो दिन एब्सेंट होते हैं तो हमें समझ नहीं आता है आगे का। तो प्लीज़ आप पहले वाली वीडियोस देखिए, तब आपको अच्छे से क्लियर होता जाएगा। वैसे मैं हर चीज़ क्लियर करने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। So thank you, thank you so much.